psychology कहता है कि जिसे हम दिल से प्यार करते हैं वो चाहे जितनी भी बड़ी गलती कर ले, हम उससे गुस्सा हो सकते हैं, लेकिन कभी उससे प्यार करना नहीं छोड़ सकते। psychology कहता है कि अगर कोई बेवकूफ़ इंसान को किसी बुद्धिमान व्यक्ति के पास बैठा दिया जाए तो वो उससे कुछ नहीं सीख सकता, जबकि बुद्धिमान व्यक्ति मूर्ख इंसान से बहुत कुछ जरूर सीख लेगा। psychology कहता है कि यदि दो कपल एक दूसरे के कंधे में सर रखकर सोते हैं तो उनके बीच रिश्ता और भी ज़्यादा मजबूत हो जाता है। psychology कहती है कि जो महिलाएं दिल से रिश्ता निभाती है उन्हीं को सबसे ज़्यादा अपने जीवन में रोना पड़ता है। psychology कहता है कि जब आपको आपके प्रेमी या प्रेमिका की याद आती है तो आपके भीतर में एक केमिकल रिलीज होता है जिसकी वजह से आपको बहुत ही ज़्यादा बेचैनी महसूस होने लगती है। psychology कहता है कि जब दो कपल के बीच बहुत ज़्यादा प्यार बढ़ जाता है जब वह बहुत दिनों से एक दूसरे से मिले ना हो। psychology कहता है कि जो कपल अपने रिश्ते में बात बहुत कम करते हैं उनका रिश्ता चलने का चांस अधिक होता है। psychology कहता है कि अगर कोई व्यक्ति आपको प्यार में धोखा देता है तो वह एक ना एक दिन बहुत ही ज़्यादा पछताता है। psychology कहता है कि प्यार वो रिश्ता है जिसे आप कभी भी लफ्ज़ों में बयां नहीं कर सकते, इसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है। psychology कहता है कि मेकअप करने से ज़्यादा खूबसूरत आप तब लगते हैं जब आप खुलकर मुस्कुराते हैं। psychology कहता है कि लगातार नज़रें मिलाकर बात करने से संकेत मिलता है कि बोलने वाले के प्रति सुनने वाला सकारात्मक रवैया रख रहा है या नहीं। psychology कहता है कि जिन लोगों की आंखें बड़ी होती है हम उनकी तरफ अक्सर आकर्षित हो जाते हैं। psychology कहता है कि लड़कियों को लंबे कद के लड़के ज़्यादा पसंद आते हैं, जबकि लड़के छोटे बच्चों वाली शक्ल जैसी लड़कियों को ज़्यादा पसंद करते हैं। psychology कहता है कि 6 घंटे से कम सोने वाले लोगों को 7 घंटे से ज़्यादा सोने वाले लोगों के मुकाबले जुकाम होने की संभावना 4 गुना ज़्यादा होती है। मनोविज्ञान कहता है कि मानव मस्तिष्क को सपने और हकीकत में फर्क नहीं कर पाता है। शायद यही कारण है कि हम सपने देखने के बाद कई बार उलझन में पड़ जाते हैं। psychology कहता है कि जब हम कोई चीज़ आंखें बंद करके याद करने की कोशिश करते हैं तो आंखें खोलकर याद करने की तुलना में ये 80% ज़्यादा जल्दी याद आ जाती है। psychology कहता है कि जिसे आप पसंद नहीं करते, जिसके बारे में सोचने पर से आपका मूड खराब हो जाता है, फिर चाहे वह आपके लिए कितना भी अच्छा क्यों ना कर ले। psychology कहता है कि जब आप किसी को उसकी बुराई गिनवाते हो या बुराई करते हो तो आप में भी कुछ हद तक वो बातें आ जाती है। psychology कहता है कि अगर आप कोई चीज़ पाना चाहते हो तो आपको ऐसे एक्ट करना होगा जैसे आप उसे पा चुके हो। इससे काफ़ी ज़्यादा चांस है कि आप अपने सपनों को पूरा कर लेंगे। मनोविज्ञान कहता है कि जब हमसे कोई ज़्यादा उम्मीदें करता है तो हमारा मन किसी काम को करने में ज़्यादा लगता है और हम उस काम को अच्छे से कर पाते हैं। एक psychologycal स्टडी में पाया गया कि जो लोग दोपहर के समय आधे से एक घंटे की नींद लेते हैं उनकी मेमोरी पावर ज़्यादा होती है और दूसरों के मुकाबले वह काम भी ज़्यादा कर पाते हैं। psychology के अनुसार अगर आपको रात में नींद नहीं आ रही है, सोने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आप धीरे धीरे सांस लें और लंबी सांस लें। इससे आपके दिमाग को एक्स्ट्रा ऑक्सीजन मिलेगी और कुछ ही देर में आपको नींद आ जाएगी। मनोविज्ञान कहता है कि अगर कोई आपको कॉपी करने लगता है तो इस बात के काफ़ी ज़्यादा चांस है कि वह आपको पसंद करते हैं। psychology कहता है कि यदि आप किसी से एक प्रश्न पूछते हैं और वह केवल थोड़ा आधा अधूरा उत्तर देकर चुप हो जाते हैं तो आप बस चुप रहकर इंतजार करें, यह आगे की बात थोड़ी देर में जरूर बताएंगे। psychology कहता है कि अगर कोई लड़की आपको पसंद करती है तो जब आप उसके आसपास होते हैं तो वह अपने बालों को ठीक करने लगती है। psychology कहता है कि सच्चा प्यार करने वाला इंसान आपसे गुस्सा करके नाराज होकर चाहे जितना भी दूर रह ले, मगर वो फिर भी आपको ही हर पल याद करेगा। psychology के अनुसार यदि आप रिलेशनशिप में हैं और अपने प्रेमी के बारे में बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं तो इस बात की गारंटी है कि वो भी आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं। psychology कहता है कि जब महिलाएं आपस में बात करती है तो वह ज़्यादातर फेस टू फेस बात करती है, जबकि जब पुरुष एक दूसरे से बात करते हैं तो वह साइड बाय साइड एक दूसरे से बात करते हैं और वह एक दूसरे के चेहरे को देखने और आई कांटेक्ट बनाए रखने में अधिक रुचि नहीं रखते हैं। psychology कहता है कि अगर हम एक दूसरे के बारे में बात करने के बजाय एक दूसरे से बात करें तो दुनिया में बहुत सारी समस्याएं खत्म हो जाएगी।
ऐसे इंटरेस्टिंग psychology facts देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें।